Hello my dear students, कैसे हैं आप लोग, आज के इस वीडियो में मैं आपसे ये discuss करने वाला हूँ कि sodium oxide का formula क्या होता है और ये कैसे बनता है sodium ion की valency होती है plus 1 और oxide ion की valency होती है minus 2 मैं यहापे sodium atom का symbol लिखता हूँ any और उसके नीचे लिखता हूँ sodium की valency 1 इधर oxygen atom का symbol है O और उसके नीचे में लिखता हूँ oxygen atom या फिर आप बोलिए oxide ion की valency 2 अब यहाँ पे sodium और oxygen इन दौनों की valences का अगर मैं ratio लूँ तो ratio आता है 1 is to 2 जो की एक simple ratio है इसको further reduce नहीं किया जा सकता तो अब हम क्या करेंगे अब हम इन valences को crossover करेंगे इसका यह मतलब हुआ कि sodium atom के symbol के आगे मैं oxygen की valency लिखूँगा और oxygen atom के symbol के आगे मैं sodium की valency लिखूँगा तो इस तरह से यह formula बना Na2O बन अब लेकिन इसको हम ऐसे लिखते हैं Na2O तो sodium oxide का formula बना Na2O